ओम्शान्ति आज 28 अप्रल 2022 के साकार मधुर महवा के हैं बाबा केते बच्चे तकदीर को उंचा बनाना है तो पहले पक्का निश्य हो कि मैं आत्मा हूं स्वेम भगवान मुझे पढ़ाते हैं अगर ये निश्य नहीं है तो वो बच्चे किसी काम के नहीं छोटे बच्चों को भी सिखाओ कि शुब बाबा को याद करो बाबा को याद करते रहो तो बाबा बहुत मीठा बहुत प्यारा लगेगा दिल से गाएंगे कितना मीठा कितना प्यारा बाबा आत्मा ही संसकार लेके जाती है छोटे बच्चों को भी सिखाएंगे तो उनका बाबा से प्यार बढ़ता जाएगा, बाबा बाब के साथ धरम राज भी है, कोई भी भूलो जाती है, तो बाबा को सच बताना है, कभी भी बाबा को छोड़ के नहीं जाना, अगर बाबा को छोड़ के चले जाते हैं, तो बाबा के ते ये मरा, अठार्थ बाबा का हाथ छोड़ देने से माया गसीट के ले जाती है फिर नियम भी बहुत कड़े हैं सच्चे बाबा के साथ सच्चे रहना है कुछ भी छिपाना नहीं आज पूरा दिन जिस किसी को भी देखेंगे उसको भी वर्दान पाटेंगे पास्वी दौनर भाव इस दुनिया में सबसे सुंदर सेफ प्लेस है बाबा का दिल तक्त जहां पर माया के तुफान प्रकृती के तुफान छूब भी नहीं सकते हैं आज बाबा के दिल तक्त नशीन बन कर रहेंगे अब सुनते हैं आज की मधर मुरली आदरनिये बड़े दीदी से ओम शान्ति गुड बाबा कहते हैं मीठे बच्चे अब घर चलना है इसरे दे का अगान छोड़ते जाओ मैं इतना अच्छा हूँ धन्वान हूँ ये सब छोड़ अपने को आत्मा समझो प्रशन है किस निश्चेवा दारनास के अधार पर तुम बच्चे अपनी बहुत उच्ची तकदीर बना सकते हो किस निश्चेवा दारना के अधार पर तुम बच्चे अपनी बहुत उच्ची तकदीर बना सकते हो उत्तर है पहला निश्चे चाहिए कि हम आत्मा है अब यमे शरी छोड़ कर वापिस घर जाना है इस रेज दुनिया से दिल नहीं डगानी है दूसरा हमको पढ़ाने वाला साथ ले जाने वाला एक शिबाबा है उनकी शिरी मत पर हमें चलना है शिरी मत पर चल अपना वापने मित्र सबंदियों का कल्यान करना है जो बच्चे शिरी मत पर नहीं चलते या जिने पढ़ाने वाले बाप पर निष्चे नहीं वह कोई काम के नहीं वह चलते चलते गुम हो जाते हैं ओच तक दीर बनाने सकते गीत हैं ओम नमो शिवाय ओम शान्ति बच्चे बैठे हो जानते हों बाबा के सामने बैठे हैं कोई सन्यासी उदासी मित्र सबंदियों के सामने नहीं बैठे जानते हो के हम वरावर अती मिठे बाप जिसके हम जनम जनमांतर याद करते हैं उनके सन्मुख बैठे हैं हम भी उनके जीते जी बच्चे बने हैं जानते हों बरावर बीठे बाप जिसके हम जनम जनमांतर याद करते हैं उनके सन्मुख बैठे हैं हम भी उनके जीते जी बच्चे बने हैं सandhasiyon के तो followers बनते हैं। रहते हैं अपने घर में ना। वैä followers कहलाते हैं। तुम बच्चों को follow करना है बाब को। बुद्धी में ये याद रहे के हम आत्मा हैं। जहां बाबा जाएंगे वह हम जाएंगे। बाबा शांती दाम जाएंगे, हमें साथ ले जाएंगे, मेरा कार बाबा परम दाम से जहां आते हैं, पति तों को पाण बनाने, आएंगे तो पती दुनिया, पती शरीर में, जो पहले नंबर में पावन था, जिसने चुरासी जनब होगे, उन में बैठ कर ये सब समझाते हैं जो पहले नंबर में पावन था जिसने चुरासी जनब होगे हैं उन में बैठ कर ये सब समझाते हैं जहां बहुत बचे बैठे हैं टीचर को एक को पढ़ाएगा क्या भगवान वाच सिरो अर्जुन परती ऐसा दो हो ना सके बचे जानते हैं हम आत्माएं बाप के सामने बैठी हैं बाबा कहते तुम्हें शरीर को यहां छोड़ कर वापिस घर चलना है इसरे दे का बाँ छोड़ते जाओ मैं इतनी अच्छी हूँ मैं दनवान हूँ ये सब छोड़ना है मैं आत्मा हूँ ये निश्य करना है बाप को याद करते करते बाप के साथ चले जाना है शी बाबा कहते मुझे तो दिय भी इमान हो ना सके क्योंकर मुझे अपनी दे नहीं है जब तुम आत्माँ मेरे पास ती तो तुम भी जोती बिंदो थी दे नहीं थी फिर दुनिया फिर साकारी दुनिया में आकर शरी धारन कर पाड़ हो जाया अब तुमने चरासी जन्म का पाड़ हो जाया तुम कहेंगे हमने राजवाग लिया था फिर हराया अब फिर तुमको मुक्ती धांब आप इस दे चलने के लिए बाप आये है शरीरों के तो नहीं दे जाएंगे रहना भी गरस्त वैवार में है अपने घर बार को भी संभालना है सन्यासी तो घर छोड़ कर चले जाते बाप बच्चों से छुड़ाते नहीं है बाप कहते तुम अपने बच्चों को याद दिलाओ के शी बाबा को याद करो समझाते रहो उनका भी शी बाबा से प्यार हो जाए बाबा कहते तुम अपने बच्चों को याद दिलाओ के शी बाबा को याद करो समझाते रहो उनको भी शी बाबा से प्यार हो जाए शी बाबा कितना मीठा कितना प्यारा है सब को यहां बिठा देते तो बच्चों को कौन संभालेगा ऐसे यहां बहुत बच्चे हैं जो यहां से शरी छोड़ कर जाते हैं फिर दूसरा जनम लेकर आएंगे बाप से वर्षा लेने यह लेंगे भी यह निश्य होना चाहिए कि हम आत्मा हैं हम शरी छोड़ कर वापिस जाएंगे जहां तो एक ही बाप है बाप आया हम बच्चों को पावन बना कर वापिस ले जाने सज्जु में सब धरम भी नहीं थे सज्जु में एक ही धरम ता अदिशनातन देवता धरम अब सज्जु स्थापन हो रहा है अभी बाबा रिनकारनेट हुआ है तुम अभी रजुनेट हो रहे हो रिनकारनेशन एक के लिए कहेंगे बहुत बच्चे लिखते हैं बाबा हमारे जीवन में अच्छा परिवर्टन आया है कभी थोड़ा कुरोद आता है बाबा कहते हैं हम बचे यह तो हो गई बिमारी को भट से तो छूट नहीं जाती सब गुन निकलते निकलते आखर निरगुन बन जाएंगे अब अब सरवगुनवान बनना है देवी देवतावाले गुन निकलते निकलते निरगुन बन गए, अब सरवगुन संपन बनना है, तुमको अथा अधन मिलता है, जहां लोग वाज कितनी चोर यादी करते हैं, तुम समझते हो, हमको शी बाबा पढ़ाते हैं, पहले जब तक इसको ये निश्चे नहीं, कि शी बाबा में पढ़ाते हैं, तो वो कोई काम के नहीं, बाबा ने समझाया, तुमारी आत्मा पतिद बनी है, अभी पामन बन रही है, शीरी मत पर ज़रूर चलना है, अपनी मत नहीं चलने, नित्र सबंदियों का शीरी मत से कल्यान करना है, बाबा शीक्षक बैठे हैं, बाबा को बताना चाहिए, बाबा चिठी लिखनी ह तो बाबा सिखाएंगे, बाबा चिठी लिखना सिखाएंगे, ऐसी जो पढ़ने वाले के रोमाज खड़े हो जाएंगे, क्योंकि उनसे तोड़ निभाना है, नहीं तो चारेटी बिगेस आट हो, कैसे होगा, कई हैं, जो शीरी मत पर नहीं चलते, तो गुम जाते हैं, जि उनकी इस्त्रियां नहीं आती, शी बाबा कहते हैं, उनको समझाओ, कि तुमने परतिग्या की थी न, कि मैं आपके आग्या मानूंगी, तुम्हारा फर्ज है, उसको प्यार से समझाना, शास्त्रों में ये सभी समय की बाते लिखी हुई हैं, अब बाबा ने आकर हमें बु तुम जानते हो, कि शी बाबा ने पांच अर वर्ष पहले भी ऐसा पाड़ बजाया होगा, ऐसे समझाया होगा, और ये ब्रह्मा भी जान गए, तुम अभी पुर्शार्थ कर रहे हो, जो अच्छी रीटी सर्विस करेंगे, वह फरिस्ता बन जाएंगे, अगर हिसाव किता किताब रह जाता है, तो सजा खाने पड़ेगी, अब तुम सन्मुक बैठे हो, तुम जानते हो, कि शी बाबा से पांच अजार वर्ष पहले भी ऐसा पाड़ बजाया होगा, ऐसे समझाया होगा, जे ब्रह्मा भी जान गए हैं, तुम अभी पुर्शार्थ कर रहे हो, जो अची रीती सर्विस करेंगे, वोई फरिष्टा बन जाएंगे, अगर हिसाब किताब रह जाता है, तो सजा खाने पड़ेगी, अब तुम सन्मुक बैठे हो, शी बाबा तुम को सुनाते हैं, ऐसे मसम्झो के ब्रह्मा सुनाते हैं, शी बाबा कहते हैं, बच्चे अब और तुम को पड़ाते भी हैं, कितना बंडर है, तुम कितने सो भागे शादी हो, जो एकी शीरी मत पर चलना चाहिए, कहते हैं, तुम सब से श्रेष्टे श्रेष्ट हो, मैं शीरी शीरी हूँ, तुम को शीरी अर्था श्रेष्ट बनाता हूँ, मैं शीरी शीरी हूँ, तुम रावन पर विज्जे प्रापत करते जाते हो तुमारी आत्मा रुपी सुई पर कट लग गई है अब चुम बखा कर साफ करते हैं साफ होंगे तो साथ चलेंगे कट उतारने के लिए बाप को जाद करो माताय श्री कृष्ण के मुख में माखन देखती है वह स्वरग रूपी माखन दो बिले आपस में लड़ते हैं रूसर अमेर का माखन श्री कृष्ण को मिलेगा श्री कृष्ण अकेला थड़ी राज्य करेगा सूर्य वंशी चंद्र वंशी घराना चलता है उसके बाद फिर राजाओं का घरान आ जाता द्वापर से ये भी बहुत पुराने चलते रहते पीछे प्रजा का प्रजा पराची है आप तुम जानते हो के बाबा ने हमको पाड़ वजाने के लिए बेजा था हम सपरंदां से सज्जू में आथे पाड़ वजाने स्वरग में बहुत सुकी थे इकी जनम का वर्सा भारत में गाय जाता ये कन्या इकी जनम के लिए वर्सा दिलाती है बाबा देखो कितने अच्छी रीती समझाते है बाबा के साथ फे दर्मराजवी है बाबा के साथ धर्मराजवी है अगर शीरी मत पर ना चले तो उनका राइट है धर्मराजवी है बाबा की गोद में जनम लिया फिर बार जाके मर जाते तो कितना घर्टा पर जाता शीरी मत पर नहीं चलते तो मर जाएंगे मनपुरानी दुनिया में चले जाएंगे कितना समझाते हैं कि सिरफ बुद्धी से समझो बाबा हम आपके है इस समय दुनिया सारी पत्थर बुद्धी है ये बाबा भी कहते हैं ब्रह्मा बाबा कि हमने शास्त्रादी पड़े थे पर जानते कुछ नहीं थे अगर कोई कहे मुझे ये शिक्षा गुरू से मिली है तो क्या गुरू से शिक्षा एक कोई मिलती है क्या गुरू के फारोस तो बहुत होते है अगर गुरू की शिक्षा ली होती तो उच्पद के धिकारी होते यह तो बात ही निरादी है बाबा की शी बाबा की तो बाते निरादी है शी बाबा ब्रह्मा द्वारा शिक्षा दे सब का बुद्धी जोग उनसे लगवाते हैं बाकी सब से हटवाते हैं शी बाबा इनके द्वारा शिक्षा दे सब से बुद्धी जोग हटवाते हैं एक धक से सब को छुड़ा दिया ना ब्रह्मा बाबा को एक दम धक से छुड़ा दिया बहुत बच्चों ने असा किया बठी बननी थी पाकिसान में बच्चों की कितनी संभाल हुई बुद्धी वानों की बुद्धी बाबा बैठा है हम पाकिसान गौर्णमेंट को कहते थे अनाज अच्छा नहीं मिलता जैट अफिसर कह देते जो चईशो पसंद कर लो बुद्धी का ताला खोलने वाला तो बाबा था सेन तो कुछ करना पड़ता है कुमारियन देखो कितना सैन करती है कितना जाद करती है बाबा कमाल है कि हमको इशरी लाटरी मिलती है कितना बच्चों को मीठा बढ़ना है प्यार से चलना है घर वालों को भी सेवा करनी है रचत अगर भाग जाए तो रचना का क्या हल होगा सन्यासिं चले जाते हैं पिछ रचना का क्या हल होगा? जहां सन्यासियों का यह पाइढ था उस समें पवितरता की दर्कार थी क्योंके एक——दम कव जूग शरू हो आगे अभी करे चुप जूग स... तो सन्यासियों ने पवितरता की दार से उनको ठर्माया यह सारा खेर बना हुआ है सारी राजदानी जहां स्थाप्पन हो रही है सज्जुग में पतितों को पाउन नहीं बनाएंगे बात होंगे इसा पाउन यह संगम जुगी मशूर है बाबा कहते हैं मैंने आगे भी कहा था कि कलब कलब के संगम युगे में आता हूँ पांचार वर्ष के कलजुगान सद्युगाद के संगम पर में आता हूँ उन्होंने फिर युगे युगे कच्छबतार मच्छबतार दिख दिया मनुश्वी ससद करते आए रामराजी है सन्यासी सदैफ शांती मांते हैं सुक को नहीं मानेंगे कहेंगे ग्यान ठीक नहीं दुनिया में सुक है का क्योंकि सद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द करा रहे हैं तो बाबा के साथ सच्चाई सफाई से चलना है छिपाने में बहुत नुकसान होगा ना सुनाने के कारण भूल वृदी को पाती रहती है बाबा कदम कदम पर शिरीमा देते फिर भी कोई राय पर ना चले तो बाबा क्या करे बाबा समझाते मीठे बच्चे तुम इश्री संतान हो बड़ी राइटी और स्यानापन चाहिए बहुत प्यार से तुम्हें सब को बाब की पैचान देनी है पूछते हैं परमपिता परमात्मा के साथ तुमारा क्या सबान्द है बैतो स्वर का रचता है तो स्वर के मालिक बने का वरसा होना चाहिए न तुमको सब्च्चू का वरसा था फिर हरा दिया फिर बाबा कर देते हैं यह लक्ष्मी नरायन जहां का लक्ष है इस समय ऐसा जीवन बनाना है बाप जरू सर्जु का इराजे भाग देंगे तुम बच्चों को सर्विस करने चाहिए सब को जिये दान देना है एकी जनम के लिए तुम बच्चों को सर्विस करने चाहिए सब को जिये दान देना है एकी जनम के लिए तुम्हें महान पुझात्मा हो तुम्हारे जैसी पुझा तुम्हा कोई हो ना सके पुझा की दुन्या में तुम चलने वाले हो इसलिए तुम्हें बहुत बहुत मीठा बना है यह पति पांड बाप और दादा बच्चों को वहशाले से निकाल शिवाले में ले जाते हैं इनको रौर और नरवी कहते हैं यह तो दुख ही दुख है बाबा आया दुख दाम से निकाल सुख दाम में ले चलने के लिए हम असे पर लौकिंग मात पिता से सुदा सुख का बरसा लेने के लिए मिलने के लिए आए हैं यह बहुत खुशी की बात है तुम्हारे को खुशी है कि हम शिवाले स्थापन करने वाले भोला नाद बंडारी बाबा के पास आए हैं जाद भी शिव को करना है रत को नहीं, ब्रह्मा को नहीं अच्छा जी मीठे मीठे सिके लदे बच्चों प्रित मात पिता बाब दादा का जाद प्यार, गुड़ मॉर्निंग रुहानी बाब की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाब दादा को नमस्ते, नमस्ते बाबा गुड़ मॉर्निग शुक्रिया बाबा, शुक्रिया कितने उची मंजिल पढ़ ले जा रहे हो कितने उची पढ़ाई पढ़ा का श्रेष्ट जीवन बना रहे हो अब अधारना के लिए मुखे सार पहली पॉइंट बाप के सार सदा सच्चा रहना है कुछ भी छिपाना नहीं बहुत बहुत राइटी और समयदारी से चलना है दूसरा एकी जन्मों के लिए हरे को जिये दान देने की सेवा कर पुझ आत्मा बढ़ना है आत्मा रुपी सुई पर जो कट चड़ी हुई है उसे जाद की जात्रम मेरे उतारना है आज का भरदान सने की उड़ान द्वारा समीपता कानवव करने वाले सने की उड़ान द्वारा समीपता कानवव करने वाले पास्वी दानर भाव सने की शक्ती से सब भी बच्चे आगे बढ़ रहे हैं सने की उड़ान तन से मन से दिल से बाब के समीप लाती है ग्यान योगधाना में जता श्यक्ति नमबर वार है लेकिन सने में हर एक नमबर वान है सने में सभी पास है सने का रत है पास रहना पास होना हर परस्तिति को सैजी पास कर लेना ऐसे पास रहने वाले ही पासित अनर बनते है मायर प्रकिती के तुफानों में सेफ रहना है तो दिवतक्त नशीन बन जाओ, बाबा के दिवतक्त बर चड़ जाओ और अब सुनते हैं आज का अविक्त ग्यान होती ये एक बहुत संस्कारिता पूर्ण विडियो है जरूर देखें कुम भी मिस ना करे